नमस्कार दोस्तों, मैं uday lad फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी के चहीते चैनल INDIAN murgipalan में। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई एवं मुर्गी पालक भाई के आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का और दुनिया की सबसे अच्छी खासी ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी। मुर्गी पालन के इस व्यवसाय में दोस्तों इनक्यूबेटर यानी आधुनिक तंत्र यानी चूजे निकालने वाली मशीन का इस्तेमाल करना 100% बहुत बढ़िया और सबसे इंपॉर्टेंट ऐसा कहना गलत नहीं होगा। इसलिए दोस्तों आपने जो थंबनेल में देखा, टाइटल में पढ़ा, सभी बातें सच है दोस्तों। हाँ, आपके घर तक 1000 की लागत में दोस्तों आपको इनक्यूबेटर पहुंचाया जाएगा। इसका मतलब है दोस्तों कि आप घर बैठे 1000 रुपए में इनक्यूबेटर मंगवा सकते हैं। उसके बाद घर आने के बाद कितनी रकम आपको देनी है सभी जानकारी विस्तारित रूप से दी जाएंगी। लेकिन बरसात के मौसम में इनक्यूबेटर का इस्तेमाल करना ही पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों बरसात के मौसम में गरजने वाले बादल और साथ ही में दोस्तों वहां पर जो है कड़कने वाली बिजली, अगर इसकी बात हम करते हैं तो दोस्तों मुर्गियां कंसंट्रेशन के साथ कभी अंडों को वहां पर रोटेट करके चूजे निकाल नहीं सकती है, असक्षम महसूस करती है। ऐसे में दोस्तों हाथ पर हाथ धरे रखकर हम तो नहीं बैठ सकते, क्योंकि आने वाला मौसम है दोस्तों सर्दियों का, और सर्दियों के मौसम में दोस्तों मुर्गी पालन के व्यवसाय में होने वाली बढ़ोतरी बहुत ज्यादा होती है। लाखों की कमाई करने की कोशिश करने वाला हर नौजवान सोचता है कि मैं मुर्गी पालन के व्यवसाय को बढ़ाता रहूं, लेकिन दोस्तों अलग-अलग मौसम में आने वाली कठिनाइयों के कारण वह आगे नहीं बढ़ पाता है। जैसे बरसात के मौसम में दोस्तों जो गरजने वाले बादल और कड़कने वाली बिजली है, सर्दियों के मौसम में बढ़ने वाली सर्दी और गर्मियों के मौसम में जो बढ़ने वाली गर्मी है, इसके कारणवश वह मुर्गी दोस्तों साल भर में ज्यादा से ज्यादा एक आध दूसरी बैच अच्छी निकाल सकती है। लेकिन दोस्तों अगर आप चूजे निकालने वाली मशीन यानी इनक्यूबेटर मशीन का इस्तेमाल करते हो तो दोस्तों आप 12 माह में सर्दी बरसात गर्मी कौन से भी मौसम में दोस्तों मन चाहा रिजल्ट पा सकते हो। लेकिन दोस्तों आपको इसके लिए इनक्यूबेटर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। कौन देगा आपको अच्छा इनक्यूबेटर, किसकी मिलेगी अच्छी फैसिलिटीज? दोस्तों किसी ऐरे गहरे नत्थू खैरे के पास से इनक्यूबेटर लेने से अच्छा है कि जिस पे विश्वास हो, जो जानकारी दे सके हर बात के लिए, हम जिसे एड्रेस कर सके, ऐसे व्यक्ति से इनक्यूबेटर लेना बहुत ही लाभदायक हो सकता है। और दूसरी बात दोस्तों, मैं वीडियो में तो आपको विस्तार से इनक्यूबेटर की विशेषताओं बताऊंगा दोस्तों, लेकिन दोस्तों मैं यह बात कहता हूं कि दोस्तों मैं कमाने के लिए नहीं तो जमाने के लिए आया हूं दोस्तों, यानी आपके लिए। क्योंकि जब इनक्यूबेटर बेचने वाली कंपनियां कहती है, सोचती है, बोलती है कि हम आपको बढ़िया से बढ़िया इनक्यूबेटर मुहैया करेंगे, लेकिन दोस्तों हम तो यह नहीं कहते हैं। इनक्यूबेटर जब आपके पास पहुंचेगा तब उनका काम समाप्त होगा, लेकिन हमारा काम असल में शुरू होगा। दोस्तों एक से एक बारीक जानकारी आपको सिखाई जाएंगी। इनक्यूबेटर बेचने वाले हम नहीं है दोस्तों, हम मुर्गी पालक भाइयों को बढ़ाने वाले हैं, उनको आगे लेकर जाने वाले दोस्तों।
क्योंकि मुझे पूरे भारतवर्ष को आगे बढ़ाना। इसलिए दोस्तों क्या है इनक्यूबेटर, कैसा है इनक्यूबेटर, लाइव डेमो के साथ देखिए। उसके बाद आपको मन, आपके मन को अच्छा लगे, आपको पसंद आए तो ही दोस्तों आप यहां पर 84 21 82 62 62 इस नंबर को, नंबर को डायल करके आप पूरी जानकारी लेने के बाद इनक्यूबेटर की खरीद कर सकते हैं। और ये नंबर है दोस्तों खुद मेरा यानी uday lad का, 84 21 82 62 62, इस नंबर पर मुझसे बात कीजिए और उसके बाद सभी तसल्ली होने के बाद इनक्यूबेटर की खरीद आप कर सकते हैं। तो इसलिए दोस्तों वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखिए, पसंद आए तो लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा किसान भाइयों के पास और मुर्गी पालक भाइयों के साथ बेरोजगार युवाओं तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कीजिए। शेयर करने के लिए कृपया personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करिए। और रही बात दोस्तों सब्सक्राइब की, तो सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के दाएं तरफ निचले साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में घंटे आएंगे, उस घंटे को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर देंगे तो आने वाला हर वीडियो आपको देखने को मिल सकता है। और कोई समस्या हो दोस्तों आपके मन में तो कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए, आने वाले वीडियो के साथ आपको सभी सॉल्यूशन दिए जाएंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जब इनक्यूबेटर की खरीद करते हैं, इससे पहले दोस्तों आप सभी से इतनी गुजारिश है दोस्तों कि इंडियन किसान हमारा नया यूट्यूब चैनल है दोस्तों, उसे कृपया सब्सक्राइब कीजिए। इसलिए दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई, उसे सब्सक्राइब करके आधुनिक तंत्रों का इस्तेमाल करके दोस्तों खेतीबाड़ी को नई ऊंचाई तक जरूर पहुंचाइए। तो देखिए दोस्तों इनक्यूबेटर का मौसम का, इनक्यूबेटर का और मौसम का क्या है वहां पर कनेक्शन। तो दोस्तों बरसात के मौसम में असल में क्या होता है, 4 माह का बरसात का मौसम होता है। अभी बरसात आ चुकी है, कहीं आने वाली है। तो ऐसे में दोस्तों क्या होता है असल में कि बरसात के मौसम में जो है दोस्तों वहां पर गरजने वाले बादल, कड़कने वाली बिजली, इसके कारण जो हमारी मुर्गी होती है तो कॉन्सेंट्रेशन के साथ अंडों को कभी वहां पर रोटेट कर नहीं पाती है और सही प्रक्रिया न होने के कारण दोस्तों हमें वहां पर चूजे अच्छे खासे नहीं मिल पाते हैं या कम मिलते हैं। तो इतना लॉस तो हम नहीं सह सकते, क्योंकि आने वाला मौसम वहां पर दोस्तों बरसात के बाद जो है सर्दियों का, और उसमें बहुत ज्यादा डिमांड रहती है और हर किसी का टारगेट तो होता ही यही दोस्तों वहां पर आने वाला सर्दियों का मौसम। तो इसलिए दोस्तों आपको इनक्यूबेटर लेना तो 100% सही बात है, लेना ही पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि दोस्तों आप कब तक यहाँ पर छोटे-छोटे इससे जाते बैठेंगे, जब तक आप स्पीड से आगे नहीं बढ़ोगे तब तक दोस्तों आप कभी भी आगे नहीं बढ़ सकते। और दोस्तों इनक्यूबेटर और सिंपल सी मुर्गी, इनमें से जब चूजे निकालते हैं तो दोस्तों 10 गुना फर्क गिरता है, यानी आप सोच नहीं सकते इतना फर्क गिर सकता है दोस्तों। मैंने पिछले वीडियोस में बताया, आप वहां पर जाकर देख भी सकते हो। तो देखिए दोस्तों फिर इनक्यूबेटर जो हम देते हैं तो कौन कौन से इनक्यूबेटर दोस्तों, आपको हाथ से घुमाने वाला सेमी ऑटोमेटिक, अपने आप घूमने वाला फुल ऑटोमेटिक, आपको थर्माकोल बॉडी का, प्लाईवुड बॉडी का, हर सरी का इनक्यूबेटर मिलेगा दोस्तों। इसकी विशेषता है क्या, आपके लिए कौन सा इनक्यूबेटर सही है दोस्तों, आपको आखिर में बताया जाएगा और आज आपको लाइव डेमो भी दिखाया जाएगा। तो दोस्तों जुड़े रहे आखिर तक, बस आपसे इतनी विनती है, सब्सक्राइब रहा होगा तो सब्सक्राइब कर लीजिए।
तो देखिए दोस्तों, हमारे और दूसरी कंपनियों में क्या फ़र्क है। और दोस्तों बहुत ही खुशी की बात है कि पिछले दो महीने के सेल के अनुसार दोस्तों भारतवर्ष में हमारा incubator का सेल दोस्तों इतना बढ़ चुका है कि हम भारतवर्ष की टॉप पाँच incubator बेचने वाली कंपनियों में हमारा शुमार हो चुका है। दोस्तों ये आपके प्यार दुलार से है दोस्तों, और आपके प्रोत्साहन की वजह से ऐसा ही प्रेम दुलार प्यार और प्रोत्साहन रखते चले। तो देखिए दोस्तों, incubator के साथ साथ हम हमारी पूरी जी जान लगाते हैं कैसे, तो देखिए दोस्तों हमारे जो वर्कर है वो बहुत ही बढ़िया सुविधा आपको देते हैं। कैसे देखिए दोस्तों, तो क्रमांक एक की बात है कि दोस्तों हमारा क्या है सबसे इंपॉर्टेंट कि आप तक मशीन सही से पहुंचे। लेकिन दोस्तों आपके पास मशीन सही से ना पहुंचे, गलत पहुंचे या डैमेज निकले, कहीं टूट फूट गई, तो दोस्तों आपको यह मशीन नई की नई देने की जिम्मेवारी, रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी है दोस्तों। इसलिए हमारी पहली खासियत की जब चीज यहां से आप तक निकलती है तो डैमेज अगर हो तो दोस्तों डैमेज चीज की फुल्ली रिप्लेसमेंट 100% आपको दी जाएगी। इसलिए डैमेज होना ये आपकी प्रॉब्लम नहीं तो हमारी है दोस्तों। इसलिए मशीन डैमेज निकलती है तो आपको 100% नई मशीन रिप्लेस करके दी जाएगी। दूसरी सुविधा दोस्तों यहां पर देखिए कि हम तीन माह तक अंदर के कंट्रोलर, एडाप्टर, फैन अगर खराब होता है तो दोस्तों आपको यह सभी पार्ट्स नए भेजे जाएंगे। 90 दिन तक आपका पार्ट अगर खराब होता है तो आप हम तक भेजिए, हम उसे वहां पर कुरियर के द्वारा आपको चेंज करके नया पार्ट भेज देंगे। लेकिन इसके लिए दोस्तों आप अगर वहां पर सोचेंगे कि 1000 वाली एक सेफ्टी किट ले लेते हैं दोस्तों, जिसमें कंट्रोलर, अडेप्टर और पंखा अलग से आता है, तो दोस्तों आपका पार्ट जब खराब होता है तो, तो आपको क्या करना है, वह पार्ट निकालना है, नया पार्ट लगाना है। आपके पास हमने जो एक्स्ट्रा भेजा है और उसको निकाल कर हम तक भेजना है, यानी आपकी बैच भी निकल जाएंगी और दोस्तों आपको कोई तकलीफ भी नहीं होगी। इसलिए दोस्तों 90 दिन तक बेफिक्र है, आपको हर पार्ट वहां पर दिलवाया जाएगा। उसके बाद दोस्तों तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट फैसिलिटी जो दूसरी कंपनियां नहीं देती है कि दोस्तों अंडे चुनने से लेकर चूजे निकलने तक का मार्गदर्शन, यानी दोस्तों आपका एक एक अंडा किस तरह से चुना जाए, कैसा रखा जाए, इससे लेकर किस तरह से टिक किया जाए, चूजे कब निकलते हैं, कैसे निकलते हैं, कब क्या करना है, 21 दिनों का पूरा मार्गदर्शन आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में, आपसे एक भी रुपया अलग से चार्ज नहीं किया जाएगा दोस्तों। क्योंकि incubator बेचने वाले बहुत ज्यादा है, लेकिन दोस्तों incubator के साथ नॉलेज देने वाला कोई नहीं है दोस्तों। और हम में और उनमें यही फर्क है दोस्तों कि हमारा जुड़ाव दोस्तों आपके दिल के साथ है, हमने आपके दिल में घर कर लिया है दोस्तों, और इसी घर के साथ दोस्तों अभी आपकी जेब भरने का समय आ चुका है। इसलिए दोस्तों incubator के साथ आपको कुछ भी नहीं आता होगा, नॉलेज नहीं होगा, तो अंडे चुनने से लेकर चूजे निकलने तक पूरा मार्गदर्शन किया जाएगा। उसके साथ दोस्तों चौथी और इंपॉर्टेंट फैसिलिटीज की चूजे निकलते हैं तो उनकी ब्रूडिंग किस तरह से किया जाए, उनको कब कितना तापमान दिया जाए, सभी बातें बताई जाएंगी। और आखिर में दोस्तों आपको एक वीडियो भेजा जाएगा टीकाकरण क्या, और अलग से 48 दिन का नॉलेज भी दिया जाएगा।
यानी आपको अकेला कभी छोड़ा ही नहीं जाएगा दोस्तों। इसलिए मैं कहता हूं कि मैं यहां पर दोस्तों कमाने के लिए नहीं तो सिर्फ जमाने के लिए, यानी आपके लिए आया हूं दोस्तों। आखिर में आप पर छोड़ता हूं, आपको लेना है नहीं लेना है आपकी बात है दोस्तों। अभी आपको लाइव डेमो दिखाता हूं, उसके बाद वीडियो और बहुत बढ़िया होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आपको सेमी ऑटोमेटिक लेना है, फुल्ली ऑटोमेटिक लेना है, थर्माकोल बॉडी का, प्लाईवुड बॉडी का, हमारा हर इनक्यूबेटर एक से बढ़िया एक है दोस्तों। लेकिन आपके लिए क्या लाभदायक है दोस्तों, आखिर तक जुड़े रहिए, आपको तुरंत समझ में आ जाएगा। तो यहां से आगे दोस्तों हमारे जय लाड सर वो आपको जो पूरी जानकारी देंगे, इनक्यूबेटर दिखाएंगे अंदर से बाहर से और उसकी फैसिलिटीज बताएंगे, इनक्यूबेटर कैसे चलता है, कितना कंट्रोल करता है, तापमान कैसे, लाइट चालू बंद होती है, सभी दिखाया जाएगा। अभी यहाँ से आगे आपको जय लाड सर पूरी जानकारी देंगे, लेकिन उसके बाद दोस्तों मैं फिर से आपके साथ जुड़ूंगा और आपको रही हुई पूरी जानकारी दे दूंगा। तो यहाँ से आगे जय लाड सर आपको कंटिन्यू करेंगे।
नमस्कार दोस्तों, तो आज हम देखेंगे कि 100 अंडों की मशीन, इनक्यूबेटर मशीन का डेमोस्ट्रेशन देखने वाले हैं। इसमें कौन-कौन सी चीज़ें आती है और उसका यूज़ क्या है, ये आज हम पूरी तरह इस डेमोस्ट्रेशन में देखने वाले हैं। तो दोस्तों यह मशीन आज हम खोल के देखेंगे, इसके साथ में क्या-क्या आता है क्या-क्या नहीं हम आज बताएंगे। दो होल्डर, एक फ़ैन, एक एलईडी और इसके साथ हम 40 वाट के दो लाइट साथ में ही देते हैं, दो मग्स देते हैं। दोस्तों इसका इसके साथ एक टेम्परेचर कंट्रोलर रहता है, जिसमें टेम्परेचर पूरा सेट करे वाला रहता है। इसमें इसको आपने हाथ नहीं लगाना है। अब ये वर्क कैसे करते हैं आज हम आपको दिखाएंगे। ये देखिए, ये 37.7 को ये बल्ब बंद हो जाएंगे, इसमें जो हमने टेम्परेचर सेट करे वाला है, और 37.5 को ये बल्ब चालू हो जाएंगे। आप देख सकते हैं टेम्परेचर बढ़ रहा है। एग्जैक्टली 37.7 को ये बल्ब बंद हो जाएंगे। अभी देख सकते हैं लाल बल्ब अंदर से जले वाले हैं। देखो दोस्तों 36, ये देखो 37.7 को बल्ब बंद हो गए हैं। अभी मैं जैसे ही ये ढक्कन खोलूँगा, देखो टेम्परेचर कम होते जाएगा। ये देखो जैसे ये सेंसर मैं दूर लूँगा, टेम्परेचर अपने आप कम होते जाएगा। अब बल्ब चालू हो जाएंगे। देखो दोस्तों पूरी तरह बल्ब चालू हो गए। ये चालू बंद जो टेम्परेचर कंट्रोल पे काम होता है, ये पूरा ये सेंसर का काम रहता है। ये देख सकते हैं आप, ये सेंसर ये आपको पूरा अंडों के बीच रखना है, जिससे कि टेम्परेचर ज़्यादा नहीं होगा और कम हुआ तो बल्ब अपने आप चलेंगे। तो दोस्तों इसका यूज़ आपको कैसा करना है ये भी बता देता हूँ मैं शॉर्ट में। इसके नीचे आपको एक न्यूज़पेपर डालना है। ये दो मग्स जो दिए हैं हमने, दो मग्स दो कोनों में रखने हैं। इसमें गुनगुना पानी डालकर एक थोड़ी सी लेवल मेंटेन करनी है, ज़्यादा भरना नहीं है, जिसके कारण वो अंदर पानी गिरेगा। ये मग भर के रखने के बाद आपको कम होने के बाद इसकी लेवल मेंटेन करनी है और यहाँ को आपको सौ अंडों एक तरीके से बिठाने हैं और उनके ऊपर एक आ, कौन से भी स्केच पेन से या इससे एक निशान करना है। वो इसके वास्ते कि आपको दिन में दो बार वो अंडे घुमाने के हैं, वो निशान एक बार नीचे जाएगा और एक बार ऊपर आएगा। ऐसा आपको दिन में दो बार करना है, क्योंकि आपके समझ में आएगा कि हमने कौन सा अंडा नीचे कराया, कौन सा ऊपर करने का है। तो दोस्तों यह था सौ अंडों की मशीन का इनक्यूबेटर का डेमोस्ट्रेशन।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जय लाड सर ने उनका बहुत बहुत शुक्रिया कि बहुत ज़बरदस्त नॉलेज उन्होंने आप तक प्रोवाइड किया है दोस्तों, बहुत बढ़िया तरीके से उन्होंने प्रेजेंट किया है, तो उनके लिए बहुत बहुत वहां पर शुक्रिया करते हुए वीडियो और एक बार आपके सामने शुरू करता हूं दोस्तों। तो देखिए इनक्यूबेटर तो आपने देख लिया दोस्तों, इस सौ अंडों का आपको सेमी ऑटोमेटिक थर्माकोल बॉडी का इनक्यूबेटर दिखाया गया है दोस्तों। ये हमारे मुर्गी पालक भाइयों के लिए सबसे बेहतरीन इनक्यूबेटर कहा जाता है दोस्तों, क्योंकि ये गरीबों का इनक्यूबेटर कह के पहचाना जाता है, क्योंकि लागत है सिर्फ तीन हज़ार, एक हज़ार एडवांस और दो हज़ार वहां पर कैश ऑन डिलीवरी है दोस्तों। लेकिन ये इतना जबरदस्त, यानी यहाँ पर आपको कम से कम लागत में व्यवसाय शुरू करने में सक्षम हो सकते हैं। दूसरी बात दोस्तों कि इनक्यूबेटर फिर कौन सा ले, सेमी ऑटो सेमी ऑटोमेटिक ले या फुल्ली ऑटोमेटिक। तो दोस्तों हर कोई सोचता है नहीं फुल्ली ऑटोमेटिक लो, यानी झंझट से हमें छुटकारा मिलेगा। लेकिन दोस्तों एक बात सोचिए कि अगर आपके पास सुबह और शाम को वहां पर दस दस मिनट का समय होगा तो आपके लिए पर्याप्त मात्रा में सेमी ऑटोमेटिक इनक्यूबेटर बहुत बढ़िया रहेगा, क्योंकि सेमी ऑटोमेटिक इनक्यूबेटर में अंडे हाथ से रोटेट करना यानी घुमाना इतनी बात छोड़ दे तो वो पूरा फुल्ली ऑटोमेटिक ही इनक्यूबेटर होता है। इसलिए आप सोचिए कि आपके पास अंडों को रोटेट करने के लिए दस दस मिनट का सुबह और शाम को समय होगा तो आप सौ प्रतिशत सेमी ऑटोमेटिक इनक्यूबेटर लीजिए, नहीं तो आप फुल्ली ऑटोमेटिक ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों सेमी ऑटोमेटिक और फुल्ली ऑटोमेटिक इनक्यूबेटर कौन सा भी लीजिए, तीन हजार रुपए का राशि में फर्क है दोस्तों। और आप बेवजह तीन हजार की इन्वेस्टमेंट कीजिए, क्योंकि आप बहुत ज्यादा गरीब है दोस्तों, बेरोजगारी आपके सिर पर वहां पर जो है दोस्तों मंडरा रही है। ऐसे में तीन हजार बहुत बड़ी राशि होती है दोस्तों। इसीलिए आप सोचिए कि दस दस मिनट आपको निकालना होता है, निकालना तो वैसे चाहिए, तो सेमी ऑटोमेटिक लीजिए। और आपसे होता नहीं, आप बड़े वहां पर कारोबार में है, करियर है आपका, अच्छी खासी नौकरी है, तो दोस्तों तब आप फुल्ली ऑटोमेटिक लेने की सोच सकते हो।
उसके बाद का सवाल थर्माकोल बॉडी का लूँ या प्लाईवुड बॉडी का, तो दोस्तों थर्माकोल बॉडी का प्लाईवुड, हमारी कौन सी भी मशीन लीजिए, हर मशीन दोस्तों नायाब है, ज़बरदस्त है, रिजल्ट देने वाली है। लेकिन आपके मन का सवाल सेमी ऑटोमेटिक या वहां पर दोस्तों फुल्ली ऑटोमेटिक, ये तो आपको समझ में आ गया। लेकिन दोस्तों थर्माकोल बॉडी या प्लाईवुड बॉडी, तो दोस्तों जिनके घर में छोटे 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 बच्चे हैं या वहां पर चूहे हैं दोस्तों, उनको थर्माकोल का इनक्यूबेटर लेना सहायभूत नहीं होगा। यानी इनक्यूबेटर थर्माकोल का लेते हैं और घर में चूहे या छोटे बच्चे हैं तो दो दोस्तों उनको तोड़ सकते हैं। ऐसे में प्लाईवुड बॉडी का लीजिए। लेकिन आपके घर में चूहे नहीं है, छोटे बच्चे नहीं, तो ऐसे में थर्माकोल बॉडी का ठीक रहेगा। और दोस्तों पिछले समय में एक बहुत अच्छी जानकारी हमारे व्यूअर्स ने दी कि सर अगर हम सोचते हैं कि थर्माकोल बॉडी का सौ अंडों का सेमी ऑटोमेटिक इनक्यूबेटर लेते तो वो तीन हज़ार में बैठता है, प्लाईवुड बॉडी का सौ अंडों का सेमी ऑटोमेटिक इनक्यूबेटर लेते तो पाँच हज़ार में बैठता है। लेकिन अगर हम यहाँ पर प्लाईवुड बॉडी के इनक्यूबेटर में एक हज़ार की राशि इन्वेस्ट करें तो छः हज़ार में दो semi automatic thermo thermocol body के सौ अंडों के इनक्यूबेटर हमें मिल सकते हैं। तो ऐसे में दोस्तों यह सोचना भी गलत नहीं, आखिर में आपके वहां पर क्या राय है उसके अनुसार आप लीजिए। और जो सोच कर लेता है दोस्तों वो बार-बार गलती नहीं करता है। आपको इनक्यूबेटर खरीदना या अलग से कुछ सवाल पहुंचने पूछने हैं दोस्तों तो अधिक जानकारी के लिए आप संपर्क कर सकते हैं चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। वहां पर मैं खुद आपको मिलूंगा और बची कुची पूरी जानकारी दूंगा। उसके बाद बुकिंग प्रोसेस बताऊंगा दोस्तों और आपको आश्वस्त होकर आपके व्यवसाय में आगे बढ़ाऊंगा। दोस्तों दुनिया में आज सोचिए कहाँ तीन हज़ार की चीज़ लेके आप माह में चार चार छः छः हज़ार या दस हज़ार कमा सकते हैं। आज की दुनिया में दस लाख डाल के हज़ारों की इनकम भी नहीं मिल पा रही है, तो हज़ारों की वहाँ पर इन्वेस्टमेंट करके लाखों का मुनाफा देने वाला दुनिया का इकलौता व्यवसाय है दोस्तों मुर्गी पालन का। इसलिए देसी मुर्गी पालन हो या कौन सा ही मुर्गी पालन, इसको आगे बढ़ाना होगा तो दोस्तों आपको इनक्यूबेटर का यानी चूजे निकालने वाली मशीन का इस्तेमाल करना ही होगा। मैं यह नहीं कहता कि आप मुझसे ही लीजिए दोस्तों, किसी के पास से ही लीजिए, लेकिन ऐसे व्यक्ति से लीजिए कि जो आपको वहां पर आपके जो बुरा समय यानी कि आपके तकलीफ में आपको सहायता कर सके, ऐसे व्यक्ति से लीजिए। और दोस्तों मैं आपके लिए तो समय-समय पर वहां पर फ़ोन के ज़रिए तो जानकारी देता रहूंगा, लेकिन दोस्तों हमारी फैसिलिटीज़ देख लीजिए कि डैमेज निकलता है बदल के मिलेगा, तीन महीनों की गारंटी, अंडे चुनने से लेकर चूजे निकलने तक आपको पूरा मार्गदर्शन और साथ ही में ब्रूडिंग और टीकाकरण का वीडियो भी दिया जाता है। इतनी जानकारी अलग से कम कीमत में आपको कोई प्रोवाइड करता है तो दोस्तों सौ प्रतिशत उसके पास से लीजिए। लेकिन समय की मांग है दोस्तों इनक्यूबेटर का इस्तेमाल करना, बिना इनक्यूबेटर के इस्तेमाल किए, किए हुए आप सौ प्रतिशत आगे नहीं बढ़ सकते। तो दोस्तों इसके बारे में आपका क्या ख्याल है कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। वीडियो पसंद आया होगा तो जरूर लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के पास भेजने के लिए शेयर कीजिए। उसके लिए personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat का आप जरूर इस्तेमाल कीजिए। और रही बात दोस्तों सब्सक्राइब की, तो वीडियो के दाएं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में एक घंटे आएंगे, इस घंटे को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दो ताकि आपको आने वाला हर वीडियो देखने को मिल सके। तो दोस्तों ऐसा एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त uday lad आप सभी के चहीते चैनल INDIAN murgipalan में आपको सदैव मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का तहे दिल से बहुत बहुत आभार।